तो गाइस जो मैंने पिछला पोल डाला था उसके हिसाब से आपने जो डिमांड करी है वीडियो की वो है बेज थीम इंटीरियर। भाई जैसे मनीष आपने white theme interior, grey theme interior की वीडियो दी है, ऐसे यार हमें बेज थीम इंटीरियर भी दे दो। तो आज की इस वीडियो में मैं पूरा two B H K flat cover करने वाला हूं, जिसके अंदर फॉयर से लेके ड्राइंग रूम से लेके लिविंग से लेके बेडरूम तक बेज के कलर्स, ट्रिक्स, मतलब फर्नीचर लेना है तो कैसे ले, फ्लोर में क्या होना चाहिए, सीलिंग में क्या होना चाहिए, वॉल्स पे क्या होना चाहिए, वो सारी डिटेलिंग मैं बताने वाला हूं। लेकिन इससे पहले मैं वीडियो शुरू करूं तो आज बेज थीम की इंटीरियर थोड़ी टफ होने वाली है, क्योंकि ये इतना सिंपल नहीं है। क्योंकि ग्रे और व्हाइट थीम इंटीरियर सिंपल है समझाना, लेकिन बेज भाई बेज कलर आप सोच भी नहीं सकते कि मैंने कितनी शीट्स फाड़ी होंगी बेज थीम इंटीरियर को एक्सप्लेन करने के लिए। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल interior coach पे और मैं हूं आपका interior coach and interior building consultant Manish Sehrawat. जहां होगा बजट आपका, डिजाइन हमारा और contractor आपका, इंजीनियर हमारा। तो ये सारा एक स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर होने वाला है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एंट्रेंस की। तो जब हम किसी फ्लैट का डोर खोलते हैं तो डोर खोलने के बाद सबसे पहला एरिया कौन सा दिखता है, वो होता है फोयर। That's right, कि फोयर में बेज का कैसे करना है। तो फोयर के केस में आपको हमेशा क्या ख्याल रखना है, स्टेप वन, कि आपको हमेशा जो फोयर की मेन वॉल है, जो दरवाजा खुलते ही सबसे पहले दिखने वाली वॉल होगी, उसको पूरा बेज कलर कर देना, जो पूरी वॉल दिखाई दे, जैसे कि आप ड्राइंग में भी देख सकते हो। तो इस वॉल को आपको हमेशा पूरा बेज कलर कर देना, कलर कोड की टेंशन मतलब वो आपको मिल जाएंगे। अब इस वॉल पे जो हमने बेज कलर कर दिया है, उसके बाद यहाँ पे जो भी आप कंसोल रखने वाले हो या कोई फ्लोटिंग शेल्फ रखने वाले हो या कोई डेकोर का आइटम रखने वाले हो, क्योंकि हम फोयर में अक्सर चीजों को अपीयरेंस ऐसी फील देते हैं कि यार कोई भी अंदर आए, हम आए या गेस्ट आए कि वो सुंदर ले, तो वहां पे आपको जो भी डेकोर का आइटम रखना है, अब वो चाहे कुछ भी हो सकता है, वो आपको हमेशा उस बेज कलर जो आपने दीवार पे किया है उससे हमेशा डार्क रखना है। That's right. अक्सर क्या होता है, हम कॉन्ट्रास्ट तो बना के चलते हैं, लेकिन बेज के फील में ऐसा कुछ नहीं करना है, नहीं तो डिजास्टर हो जाएगा। आगे जाके मैं और बताऊंगा। अब आप सोच रहे होगे नहीं यार मनीष ऐसा थोड़ी होगा, हम डार्क बेज करेंगे और लाइट डेकोर का सामान रख लेंगे या लाइट फ्लोटिंग शेल्फ रख लेंगे। बट इससे पहले कि आप अपना दिमाग लगाओ, पहले फोटो देखो। तो अब आपको फोटो देख के तो समझ आ गया होगा कि बेज को हमेशा लाइट रखना है और उसके सामने डेकोर को हमेशा डार्क रखना है। बेज थीम का एक, मैं क्या बताऊं, मेरी थियरी है या मैं इतनी ज्यादा साइटें कर चुका हूं, इतने डिजाइन कर चुका हूं, तो उससे मुझे पता लगा कि यार that's it, कि बेज में यही एक पैरामीटर है जो हमें फॉलो करना पड़ेगा। अब वो अच्छा कैसे लगेगा, फोटो देखो।
अब आपके यहाँ के मन के अंदर दो सवाल आने वाले। पहला सवाल कि मनीष जी क्या हम इस दीवार पे सिर्फ बेज कलर करके छोड़ दें वो अच्छा लगेगा? नहीं, क्योंकि फायर की वॉल में आप व्हाइट और ग्रे सिंगल छोड़ सकते हो, वो समझ आ जाएगा, लेकिन बेज के साथ ऐसा नहीं है, क्योंकि बेज बहुत ही यूनिक कलर है और बहुत ही क्या बताऊं कि व्हाइट की फैमिली का ना सबसे अलग टाइप का कलर है, क्योंकि वो ब्राउन फैमिली आ जाए बट उसका लाइटेस्ट शेड व्हाइट में भी काउंट हो जाता है। यकीन नहीं होता तो फोटो देखो। अब ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि आपको इसी थियरी को फॉलो करना है, क्योंकि हो सकता है आपका डिजाइनर कुछ और बता रहा हो, लेकिन मेरी जो थियरी है वो यही कहती है कि भाई बेज के सामने जो भी आएगा वो उस बेज कलर से डार्क होगा जो आपकी वॉल पे हुआ हुआ है। अब आप कहोगे ठीक है मनीष जी, हमने आपकी बात मान ली कि वॉल पे हमने बेज कर दिया, उसके सामने डेकोर डार्क कर दिया, लेकिन डार्क तो कौन सा डार्क, क्योंकि बेज के साथ सारे डेकोर या कोई भी कलर का डेकोर का आइटम नहीं जा सकता। इसमें आपको चार फैमिली के कलर यूज करने होते हैं और वो, वो चार कलर होते हैं black, brown, grey, white and gold colour. Again photo देखो, ठीक है। तो अब हमें फॉयर एरिया का तो समझ में आ गया कि हमें यहाँ क्या करना है, कलर कॉम्बिनेशन को हमें कैसे लेके चलना है, that's right. तो फॉयर तो हमारा एक छोटा सा एरिया होता है, इसमें इतना टेक्निकल हमें दिमाग लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अब आते हैं हम ड्राइंग रूम पे, जहां लगेगा असली दिमाग और होगी असली मेहनत। तो भाई नोटपैड लेके बैठ जाओ, पेन साथ में ले लो, क्योंकि ये थोड़ा सा टेक्निकल या कहूं कि या मैं बोलूं कि आपका दिमाग जो है वो थोड़ा सा चकराने वाला है, क्योंकि ग्रे और व्हाइट थीम इंटीरियर सिंपल है बॉस, लेकिन बेज भाई बहुत ही डिफिकल्ट चीज है। अब आते हैं हम अपने ड्राइंग रूम पे। अब इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, आप सबसे पहले ये फोटो देखो और मुझे फोटो देख के कमेंट करके रियल बताना, वीडियो को पॉज जरूर कर देना कि ये फोटो आपको कैसी लग रही है। फोटो देख लिया, अब सच बताऊं नब्बे परसेंट ऑडियंस यही कहने वाली है कि हाँ हमें ये फोटो बहुत अच्छी लगी, बट ट्रस्ट मी ये सिर्फ फोटो ही अच्छी लग रही है। जब एक्चुअल में ये घर बन जाएगा आपको ये घर सुंदर नहीं लगने वाला। या दूसरा सिनेरियो क्या हो सकता है, कुछ टाइम तक ये अच्छा लगेगा लेकिन उसके बाद आपको ये कलर बहुत बोरिंग लगने वाला। I know white और ग्रे के केस में अगर सिंपल रखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली, क्योंकि वो एक अलग टाइप की कलर थियरी, मतलब ह्यूमन साइकोलॉजी के साथ अलग तरीके से प्ले करते हैं, लेकिन बेज थोड़ा अलग तरीके से प्ले करता है। तो अगर आपने इस थीम को फॉलो नहीं किया तो गड़बड़ हो जाएगी। तो इसलिए यार बेज थीम के साथ में हमें थोड़ा सा कलर भरना पड़ेगा, अपनी लाइफ के अंदर थोड़े से कलर लाने पड़ेंगे, जिससे कि जो हमारी लाइफ है, जिसे हम सिंपल और मिनिमल तो रखना चाहते हैं, लेकिन थोड़े से अगर उसमें कलर ऐड हो जाए तो क्या बुराई है यार। अब नब्बे परसेंट ऑडियंस ने बोला कि हाँ ठीक है, हम आपकी बात मान लेते हैं कि ठीक है हम ऐसा नहीं करेंगे, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो कहेंगे नहीं यार हमें ये डिजाइन चाहिए, हमें ज्यादा कलर ऐड नहीं करने, but we want to go with this on theme only, जो आपने फोटोज दिखाई अगेन देख लो। तो यहाँ पे आपको फिर एक छोटी सी ट्रिक प्ले करनी पड़ेगी, और वो ट्रिक क्या है, जरा वेट करो, पेशेंस रखो। उससे पहले आपको कुछ चीजें जानना जरूरी है जिससे कि आप वो ट्रिक को समझ सको और उस ट्रिक के साथ प्ले कर सको जिसमें नहीं लगेगा। तो अब बात आती है कि ड्राइंग रूम के best luxury beige theme interiors को करे कैसे। अब ड्राइंग रूम को बेज थीम इंटीरियर्स की फील देने के लिए आपको इन चार कलर्स के साथ एक रेशो में प्ले करना पड़ेगा, जहां पे बेज का जो रेशो होगा वो होगा सिक्सटी परसेंट, ब्राउन का होगा थर्टी परसेंट, गोल्ड का होगा फाइव परसेंट एंड ब्लैक का होगा फाइव परसेंट। अब यहां पे आप ब्लैक और ग्रे को एक दूसरे से रिप्लेस कर सकते हो। तो इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, सबसे पहले दो चीज फाइनल करना बहुत जरूरी है, क्योंकि मैंने आपको हमेशा बताया कि जब घर का interior design शुरू होता है तो सबसे पहले जो आपको फाइनल करना पड़ता है वो क्या होता है, फ्लोरिंग। That's right. Flooring क्यों? अब आपको यार फ्लोरिंग क्यों फाइनल करनी है पहले? क्योंकि जब हम लाइट्स ऑन करते हैं तो फ्लोरिंग का कलर वॉल्स पे आ जाता है, तो जो कलर है वो अगर वॉल पे आ गया तो बेज की थीम टोटली खत्म हो जाए। फ्लोरिंग लेने वाले हो बहुत ज्यादा बेज कलर की नहीं होनी चाहिए, उसमें थोड़ा व्हाइट की फैमिली का टच रहना चाहिए। तो it can be lightest of grey, it can be lightest of brown, it can be lightest of white. Core white मत लेना, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी, बट रग डाल के कंपेयर कर सकते हैं। और जो सीलिंग है बेज के केस में हमेशा व्हाइट रहेगी। अब मैं आपको अपने प्रोजेक्ट्स के थ्रू ही समझाने की कोशिश करता हूं। तो अब सबसे पहले हम ये फोटो देखते हैं। तो इस फोटो के अंदर अगर आप देख पा रहे हो तो यहाँ पे हमने यूज किया है ब्लैक कलर का, जो कि एक छोटा सा कंसोल है, और टीवी यूनिट हमारा जो है टीवी ब्लैक है, rest of the furniture beige है, और जो अदर फर्नीचर्स हैं जैसे बीच में अगर आप एक ब्रेकफास्ट काउंटर देख रहे हो तो वो वुड में आ गया, मतलब कि ब्राउन फैमिली में आ गया। सीलिंग हमारी वाइट है और नीचे फ्लोर हमारा ग्रे या लाइटेस्ट ऑफ ग्रे या वुड के शेड में बोल सकते हो। और अगर ध्यान से देखोगे तो जो सेंटर टेबल है उसमें गोल्ड भी कहीं ना कहीं छुपा हुआ है। अब यही उसी प्रोजेक्ट का जो है वो दूसरा फोटो है। अब जो आप ये नेक्स्ट प्रोजेक्ट देख रहे हो, इस प्रोजेक्ट के अंदर देख रहे हो हमने जो वॉल है वो ब्राउन में लिया है, फर्नीचर हमारा बेज के अंदर है, जितना भी फर्नीचर है, नीचे रग ब्लैक या ग्रे कलर की फिनिश में है, और नीचे जो फ्लोर है वो लाइटेस्ट ऑफ बेज कलर के अंदर आया, जिसमें थोड़े थोड़े वुड के ब्राउन के रेशे हैं। अब अगेन इसमें आप देखोगे कि फ्लोर हमारा वुड में है, फर्नीचर हमारा बेज में है, वॉल्स हमारी बेज में है, लेकिन सीलिंग अब हमारी वाइट है और टीवी हमारा ब्लैक है। तो आप ये देख पा रहे हो कि कैसे कैसे हम इसको प्ले कर सकते हैं।
और गाइस बीच में भाई ये भी चीज़ बताता हूँ कि वीडियो हम रात के दो बजे शूट कर रहे हैं, तो अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि जब एक लाइक और सब्सक्राइब मिलता है तो हमें मोटिवेशन मिलता है। तो अब जो आपने फोटोज देखी इसमें आपने रेशो देखा कि कैसे हमने जो बेज का रेशो था वो सिक्सटी परसेंट रखा, ब्राउन का जो था वो थर्टी परसेंट रखा, बाकी पाँच परसेंट हमने ब्लैक को दिया और पाँच परसेंट हमने गोल्ड को दिया है। अब ये आपको डिसाइड करना है कि आपको जो ये रेशो है ये किसके साथ प्ले करना है। कि अगर बेज है सिक्सटी परसेंट आपको हो सकता है आपने फर्नीचर, रग और टीवी यूनिट में दे दिया, हो सकता है सिक्सटी परसेंट आपने फॉल सीलिंग में दे दिया और एक वॉल पे दे दिया, हो सकता है ये बेज कलर आपने सिक्सटी परसेंट रग में दे दिया और सिर्फ सीलिंग में दे दिया। तो अब ये थोड़ा सा यार आप ही को प्ले करना पड़ेगा, क्योंकि ये अब बताना बहुत मुश्किल हो जाएगा। मैंने फोटोज की तरह जितना कुछ एक्सप्लेन किया। अब जो मैंने कहा था कि पेशेंस बना के रखो कि वो ट्रिक कि जिनको मैंने वो फोटो दी कि जिनको वही चीज़ चाहिए जो नाइन्टी परसेंट ऑडियंस ने मांगा था, पहले दोबारा अगेन से मेमोरी रिकॉल के लिए फोटो देखो, राइट, कि अगर आपको यही चाहिए तो इसकी सिंपल सी ट्रिक है कि आपको अपने सोफा वाली बैक वॉल पे एक पेंटिंग डालनी है, जो अगेन मैंने फॉयर में ट्रिक बताई थी। और वो क्या था कि बेज वाली वॉल के आगे की तरफ हमेशा डार्क चीज रखनी है, जिसका बॉर्डर हो या उसके अंदर कोई पेंटिंग हो वो थोड़ी सी डार्क हो, या उसमें डार्क प्लस ब्राइट कलर्स भी डाल सकते हो। अगेन फोटो देखो, इसमें पेंटिंग भी है, लैंप भी है और वॉल और फर्नीचर दोनों बेज कलर का है। ये वाली फोटो में देखो, इसके अंदर अगेन पेंटिंग जो है वो ब्लैक कलर की है और बाकी वॉल और फर्नीचर सेम है। तो मैं जो बताया था ना डिजास्टर कि वॉल भी बेज फर्नीचर भी बेज वो हो सकता है, तो उसको अवॉइड करने के लिए यहाँ पे हमने एक पेंटिंग का यूज किया है जो अब वॉल और फर्नीचर के बीच में एक बैरियर कर रहा है कि हमें एक सेम चीज नहीं दिख रही है, हमें जो दिख रहा है अब एक इंटरेक्शन, एक अट्रैक्शन का पॉइंट दिखाई दे रहा है। अगेन देख रहे हो, अब आप खुद बताओ इसके अंदर क्या क्या कलर आपने नोटिस किए हैं। इसके अंदर टोटल पांच कलर हैं, कमेंट करके बताओ कौन से पांच कलर हैं। वैसे चार हैं बट मैंने ध्यान से देख सकते हो तो पांच है, नहीं तो चार तो लिख के बताई दो। अब जो मैंने आपको ये भी बताया था कि डेकोर में आपको गोल्ड करना है तो इस टाइप के प्रॉप्स आप यूज कर सकते हो। मतलब ये हम बेसिकली डेकोर का आइटम हमने ट्रेडिंग शुरू करी है जिसके अंदर हम ऐसे यूनिक प्रोडक्ट लेके आए हैं। अभी एक ऐसा डेकोर का प्लेटफॉर्म बना रहे हैं जहां से आप ये छोटी छोटी चीजें खरीद सकते हो और अपने घर को थोड़ा सा और लुक दे सकते हो, क्योंकि इंटीरियर जो होता है वो चार स्टेज में होता है, एक स्ट्रक्चर, एक सेमी फर्निश्ड, फिर होता है इंटीरियर्स। इंटीरियर में क्या आता है, जब टाइल, सीलिंग और वॉल लग चुकी होती हैं, अब लाइट्स, कबर्ड्स और आपके वॉल के ऊपर वॉलपेपर लगना है, पेंटिंग लगना है, फर्नीचर आना है, वो इंटीरियर्स। लेकिन ये सब होने के बाद जो उसमें डेकोर के आइटम आते हैं वो असली फील लेके आते हैं। और गाइज अगर आपको लगता है, एक छोटी सी अनाउंसमेंट है, अगर आपको लगता है कि आपने अपने घर को खुद से बहुत अच्छा बनाया या किसी और डिजाइनर की हेल्प से सुंदर बनाया तो आप हमें अपने घर बुला सकते हैं। नीचे गूगल लिंक का फॉर्म है, उसको फिल कीजिए और हम आपके घर आएंगे और आपसे एक पॉडकास्ट के थ्रू बात करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.